Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई है हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में 42 डिग्री सेल्सियस जो है तापमान हो गया है। जैसे ही घर से बाहर निकलो तो इतनी ज़्यादा धूप लगती है, घर से तो बाहर जाने का मन ही नहीं करता। तो क्यों ना हम गार्डन में ऐसे कुछ वर्क कर लें इस समय, और ऐसे कौन से plant हैं जो 42 डिग्री सेल्सियस में बहुत अच्छे से, बहुत ईजी से ग्रो हो जाते हैं, आज इसी टॉपिक पर बात करूंगी। तो सबसे पहला plant मैं दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, वो है सीडम ग्रास, और ये गोल्डन सीडम ग्रास है। इसे हम जो है इनडायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं, इनकी पत्तियां जो है गोल्डन कलर की आती है। देखिए कुछ मैंने कटिंग भी लगाए हैं। तो आज मैं बहुत सारे लगभग 20 से भी ज़्यादा ऐसे मई के सीजन में, मई की गर्मी में, इतनी तेज़ गर्मी में रफ्तार से बढ़ने वाले, बहुत जल्दी फास्ट ग्रो होने वाले plant के बारे में केयर टिप्स बताऊंगी और plant के नाम बताऊंगी। तो देखिए सबसे पहला plant है सीडम ग्रास, बहुत जल्दी ग्रो होता है, तो इसकी छोटी सी छोटी कटिंग आप लगा सकते हैं। सेकेंड plant है टर्टल वाइन, ये भी बहुत जल्दी बहुत फास्ट ग्रो होती है और इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग लग जाती है। तो इस तरह से आप जो है सीडम ग्रास को भी अभी इस समय नर्सरी से परचेज कर सकते हैं और ख़ास तौर पे कटिंग लगा सकते हैं। कटिंग में सबसे ज़्यादा फास्ट चलने वाली और सबसे ज़्यादा जल्दी जो है कवर करने वाली, जल्दी ग्रोथ पकड़ने वाला plant है बिलिवियन ज्यू। तो देखिए बिलिवियन ज्यू की मैंने कितनी सारी कटिंग लगाई है और सारे के सारे plant जो है पॉट पूरे कवर कर चुके हैं। तो इसको भी आप लगा सकते हैं कटिंग से। अगला plant है कोलियस। तो कोलियस के लिए तो फ्रेंड्स मैं कहती हूँ इसके लिए तो कोई सीजन देखना ही नहीं पड़ेगा, ये तो आप कोई भी बारह महीना कोई भी सीजन में लगा सकते हैं। छोटी सी छोटी कटिंग इसकी ग्रो हो जाती है, चाहे इसको आप रेत में लगाएं, चाहे हाफ पार्ट मिट्टी या हाफ पार्ट सैंड में लगाएं, बहुत आसानी से ग्रो होती है और बहुत अच्छे से चलती है। अगला plant है देखिए ये है बेबी टीयर्स, और इनकी पत्तियां बिल्कुल आंसुओं की तरह होती है, बहुत ही खूबसूरत होती है, बहुत जल्दी फास्ट ग्रो होता है। समर सीजन में इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। तो आप इसे भी, बेबी टीयर्स को भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं, कटिंग लाकर इस समय कर सकते हैं, लगा सकते हैं। नेक्स्ट plant है पर्पल हार्ट। इनकी पत्तियां पर्पल होती है और इनमें फ्लावर जो है पिंक कलर के फ्लावर आते हैं। इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग बहुत फास्ट ग्रो होती है और समर सीजन में बहुत जल्दी ग्रोथ पकड़ता है। अगला plant है देखिए यहाँ पर, यह सिंगोनियम का plant, मेरे पास दो तीन का वैरायटी है और बहुत अच्छे से चल जाती है। ये भी बहुत जल्दी समर सीजन में पूरे पॉट को कवर कर लेता है। तो ऐसे ही plant का चुनाव आपको मई जून में आपको करने हैं। अगला जो plant है समर सीजन का बेस्ट फ्लावरिंग plant है वो है पर्सलेन मॉस रोज। इन plant को आप अपने गार्डन में इस समय कटिंग से ढेरों plant तैयार कर सकते हैं। और देखिए मैंने इसकी कटिंग जब लगाई थी आप लोग से वीडियो भी शेयर किया था और ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, पूरे पॉट को कवर कर लिया है। इतनी प्रचंड गर्मी में ऐसे ही plant का हमें चुनाव करना चाहिए और ख़ास तौर पर बिगनर्स के लिए तो मैं यही कहूँगी कि आज की वीडियो यदि आप देख रहे हो तो ये सारे plant आपको कहीं पर भी मिले, चाहे नर्सरी में चाहे आसपास, आप ज़रूर लेकर आएँ और gardening की शुरुआत कीजिए आप।
नेक्स्ट plant है टोरेनिया। टोरेनिया भी बहुत कटिंग से बहुत आसानी से इस समय लग जाएगी और समर सीजन का बेस्ट फ्लावरिंग plant है टोरेनिया, जो बहुत ज़्यादा हेवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करता है और इसकी भी कटिंग ले लेकर आप ढेरों plant तैयार कर सकते हैं। मैं सारे plant की मैं कटिंग भी दिखाती हूँ आपको। देखिए ये वाला plant है यूफोरबिया मिली, इसे मैंने कटिंग से तैयार किया है। तो यूफोरबिया मिली भी जो है कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, कोई ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती फ्रेंड्स। इसे आप डायरेक्ट मिट्टी में लगा सकते हैं और बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। मैंने कल दिखाया भी था कल की वीडियो में, अब मैंने एक plant लगाया है जिसकी ग्रोथ शुरू हो चुकी है। अगला plant है वो है सीडम ग्रास। सीडम ग्रास भी बहुत रफ्तार से इस समय जो है गर्मी में मई जून के महीने में बढ़ती है और बहुत जल्दी जो है इसका plant, एक plant से ढेरों plant आप तैयार कर सकते हो। इसका ग्रोथ अच्छा रहता है इस सीजन में, तो इस plant को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। और ये plant तो इतना जिद्दी plant है कि एक plant यदि आप लेकर आते हैं तो आपके गार्डन में सालों साल ये plant बना रहेगा और ढेरों plant इसके तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट plant है फ्लावरिंग plant में लैल्टाना। तो लैल्टाना को भी आप कटिंग से बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं। ये जो plant आप देख रहे हो इसे मैंने कटिंग से ही लगाया है और वीडियो बनाते बनाते ही मैंने इसकी कटिंग लगाई थी और बहुत आसानी से ये ग्रो भी हो गई है। तो इस तरह के ही plant आप चूज़ कीजिए जिसमें कोई ताम झाम ना हो। यहाँ पर देखिए मॉस रोज़ है, मॉस रोज़ के बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। मैं कुछ कटिंग भी लेकर आ जाई हूँ, लेकिन उसका वीडियो मैं शाम को शेयर करूँगी फ्रेंड्स। काफ़ी गर्मी है और मैंने उनको पानी में, फंगीसाइड पानी में डुबा कर रखा है। तो बहुत सारे पर्सलेन और मॉस रोज़ की मैंने बहुत सारे कटिंग मैं लेकर आई हूँ नर्सरी से, तो उसको जब मैं ग्रो करूँगी आप लोग से शेयर करूँगी। तो ऐसे ही plant आप इस समय मई जून में सोचिए, इतनी 42 डिग्री सेल्सियस जो है हमारा तापमान है और इस डिग्री में हमें कोई plant लगाना है और वो ग्रो हो तो हम ज़्यादा ताम झाम ना करना पड़े। इसी वजह से मैं आज ये वीडियो बना रही हूँ कि ऐसे plant का ही आप चुनाव कीजिए और बहुत तेज़ी रफ्तार में ये plant बढ़ते हैं ख़ास तौर पे। तो इन plant की खासियत यही है कि बहुत जल्दी plant बने और बहुत जल्दी हमारा गार्डन तैयार हो। ख़ास तौर पे बिगनर्स हैं, उनको लगता है यार धीरे धीरे कोई ऐसा कटिंग हम लगाएंगे और धीरे धीरे वो plant तैयार होगा तो फिर काफ़ी दिन लग जाएंगे gardening में। तो ये सारे जितने भी मैं plant बता रही हूँ इनको आप लगाइए, बहुत जल्दी आपका एक सुंदर खूबसूरत गार्डन बनकर तैयार हो जाएगा और gardening में भी आपकी इंटरेस्ट जो है बढ़ेगी। तो इस तरह के plant आप लगा सकते हैं जो तेज़ी रफ्तार से बढ़ते हैं इस समय। और कोलियस तो बहुत ही बेस्ट है, इनकी रूटिंग तो चार से पाँच दिनों में हो जाती है। स्पाइडर plant भी है, स्पाइडर plant को भी आप एक बार ग्रो करते हैं तो वो भी बहुत जल्दी, उनके पप्स को भी आप मिट्टी में लगा सकते हैं या फिर तो plant डिवाइड करके भी कर सकते हैं। बल्ब से लगने वाले plant में गर्मियों में मई और जून के महीने में जो है कैलेडियम है। कैलेडियम में तो कोई कंझट नहीं है फ्रेंड्स, आप इसके बल्ब लेकर आइए, प्याज की तरह होते हैं इनके बल्ब, दस रुपये पंद्रह रुपये में मिल जाते हैं और बस उसे हाफ पार्ट मिट्टी हाफ पार्ट सैंड में दबा दीजिए। जैसे हम प्याज ग्रो करते हैं बस बिल्कुल उसी की तरह ये भी ग्रो हो जाते हैं। और देखने में देखिए इनकी पत्तियां कितनी खूबसूरत होती हैं, मुझे तो बहुत पसंद है कैलेडियम।
इनकी पत्तियाँ देखते ही मन को मोह लेती हैं। तो इस तरह के plant आप लाएँगे और इनकी ग्रोथ भी गर्मियों में काफ़ी जल्दी होती है। मैंने जब इसे लगाया था तो आप लोगों ने देखा था और आज देखिए पूरे पॉट को कवर कर लिया है। लगभग एक महीने भी नहीं हुए होंगे और कितना जल्दी इसका ग्रोथ बढ़ा है। तो हमें ऐसे ही plant लगाने हैं इस समय और ऐसे ही plant की कटिंग लगानी है। तो इसकी कटिंग तो नहीं लगती है फ्रेंड्स, इसके बल्ब लगते हैं। एक बार यदि आप लेकर आएँगे तो नेक्स्ट ईयर इसके बहुत सारे बल्ब हो जाएँगे, फिर आप बहुत सारे plant तैयार कर सकते हैं। वैसे ही बेलिवियन जीव है, इसकी भी छोटी सी छोटी कटिंग यदि आप ग्रो करते हैं तो बहुत जल्दी सक्सेस मिलती है आपको और इतनी तेज़ी रफ्तार से ये plant बढ़ता है। टेंगल हार्ट है, टेंगल हार्ट भी बहुत आसानी से लग जाता है और बहुत जल्दी ग्रोथ पकड़ता है। तो समर सीजन में आपको ऐसे ही plant परचेज करने हैं और ऐसे ही plant की कटिंग लगानी है। आपके आसपास ये सारे plant यदि आपको मिलते हैं तो इसकी कटिंग आप इस समय लगा सकते हैं। कैलेंचू है, कैलेंचू की कटिंग भी इस समय बहुत अच्छे से ग्रो होती है और बहुत फास्ट ग्रो होती है। और बिगोनिया है, बिगोनिया को भी आप लगा सकते हैं। और फर्न में तो बहुत सारे फर्न की वैरायटी है जिनको डिवाइड करके आप लगा सकते हैं plant. तो आज का मेरा टॉपिक है कटिंग पर कि कैसे कैसे plant और कौन कौन से plant को कर, हम कटिंग से तैयार करें जो तेज़ी रफ्तार से जो है बहुत जल्दी बढ़े। मैक्सिकन पिटूनिया में आपको पिंक कलर, वाइट कलर मिल जाएँगे। ये भी बहुत फास्ट ग्रो होता है, बहुत जल्दी पॉट को कवर कर लेता है और तेज़ी रफ्तार से बढ़ता है। और इस plant को तो मैं कहूँगी कोई बच्चा भी लगा लेगा फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें ज़्यादा कंझट भी नहीं है इसमें और बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। फर्न की कुछ वैरायटी है मेरे पास, उसको भी आप डिवाइड करके लगा सकते हैं। इनकी कटिंग तो नहीं लगती है। कटिंग में लगने वाले में देखिए यहाँ पर एक plant है मेरा डिफेनबेकिया का, और इसकी कटिंग भी मैंने लगाई है। देखिए दूसरे plant की कटिंग लगाई है और जब मैंने इसे रिपोर्ट किया था तो उसका वीडियो भी आप लोग से शेयर किया था। देखिए कितना अच्छा अब इनकी ग्रोथ बढ़ रही है, काफ़ी जल्दी ग्रोथ बढ़ रही है। तो ऐसा नहीं है, समर सीजन में बहुत सारे ऐसे फर्न भी हैं। देखिए यहाँ पर एस्परगस फर्न है, इसे भी आप डिवाइड करके ढेरों plant तैयार कर सकते हैं। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.